परमीश युक धन्यवाद कि उसने मुझे एक और अफसर दिया आप लोगों के मत्वे में एक सू समाचार लेके आने के लिए और आज का सू समाचार हम देखेंगे मत्वे में से मत्वे उसका छटा द्याय और पांच वे आज से जब तू प्रात्ना करे तो कपटी के समान ना हो क्योंकि लोगों को दिखाने के लिए आराधना लेव में और सड़कों के मोडों पर खड़ी होकर प्रात्ना करना उनको अच्छा लगता है मैं तुम से सच कहता हूँ कि वे अपना प्रतिफल पाच चुके धन्यवाद जब तु प्रात्ना करे तो कपटियों के समान ना हो कौन है ऐसा जो कपटी के समान प्रात्ना करता है कभी सोचा आपने मन में कपट है और प्रात्ना कर रहा है कपट समस्ते अंदर बुरे विचार चल रहे है और मुपे कुछ हो रहे है दोरी जिंदिगी प्रभु ईश्यू मसी से प्रात्ना करने वाले को प्रभु ईश्यू मसी क्या बोलता है कि तू कप्टियों के समान प्रात्ना मत करना, उस समय प्रमेश्यों से प्रात्ना करते ने, प्रभु इशुमत ही बता रहे हैं, तो क्या प्रात्ना करना वाले भी कप्टी हो सकते हैं क्या, प्रभु इशुमत से जूट नहीं बोलता, जूट बोलता कभी उसने जीवन में, न हमारे जीवन में पाप है. क्योंकि वाइबिल कहती है, पाप की मजदूरी मृत्यू है. यदि हम पाप करते हैं, तो हमारे जीवन में पाप था. इसलिए हमने क्या करा? हम मरें, हम दुबारा जीनी उठे. पर प्रभु इश्यू मसीख क्यों जी उठा? उसका सौ प्रतिशत यही प्रमान है, कि उसके जीवन में शुन्य पाप नहीं था. बिल्कुल जिरू. ना उसके विचारों में कभी आया, ना उसने कभी किया. अब हम लोग कलिशिया के अंदर रोज प्रात्ना करते हैं, अपने घरों में प्रात्ना करते हैं, अधर्मी में एक फर्क होता है बस, धर्मी अपने पापों का अंगिकार कर चुका है, नि तो पापी तो सब हैं, कोई नहीं कह सकता मैंने पाप न किया, यदि कोई कहता है कि मैंने पाप नहीं किया, तो वो प्रभु ईश्यू मसीख को जूटा कहलाता है, तो आज एक फर्क देखा हमने, धर्मी और अधर्मी में, कि धर्मी ने सिर्फ अपने पाप का अंगिकार किया, इसलिए प्रभु ने अपनी करुणा से उसको धर्मी गिना गया, और कोई फर्क नहीं है, पर यहाँ पर जो शुरुवात होती है, प्रभु ईशु मसी के चेले उससे पूछ रहते प्रभु, तु मुझे सिखा कि हम प्रात्ना कैसे करें, अब आप सोचिए चेले क्या वचन में कम थे, मैं समझता हूँ हम में से हरे एक से ज़्यादा विश्वास रखते थे प्रभु ईशु मसी पे, और इतना विश्वास था उनके अंदर कि उसके आश्यर कर्म को जब हमने देखा, तो इतने बड़े-बड़े आश्यर कर्म किये जो हम सोच भी नहीं सकते थे, लंगडो को चंगा कर दिया, आज हम प्रात्ना करते हुए जिजकते हमारे विश्वास कमजोर पड़ जाता है, क्यों? क्या प्रभु कर पाएगा क्या? क्या ये लंगड़ा ठीक हो पाएगा क्या? पर वचन कहता है, जिसने विश्वास में संदे किया, वो पाप करता है. अब इस आयत को समझना बहुत जरूरी है, वो क्या बोलता है? जब तू प्रात्ना करे, तो कप्टियों के समान ना हो. जो कपट रखते हैं, मन में कुछ हो रहें, और दिखाने के लिए जो प्रात्ना करते हैं, ऐसा मत बन जाना. पर तेरी प्रात्ना, प्रात्ना में प्रभु ईशु मसी को आदेश दे देते हैं. जितने लोग आफिसों में काम करते हैं, उनको मालूम है कि जब अपने बॉस को एप्लिकेशन लिखनी पड़ती है, तब पूरे जितने भी शब्दें, बड़े नम्रता के शब्द लिखने पड़ते हैं, कोई डिमांड भी यह नहीं तो उसको हम निवेदन लिखते हैं, डिमांड नहीं लिख सकते हैं, बहुस नाराज हो गया तो काम नहीं होगा, सानसारिक जीवन की बात बता रहा हूँ मैं, यहाँ पर भी जब हम अपने अधिकारी को कोई भी पत्र लिखते हैं, तो उसके सारे शब्द सोच समझ के लिखते हैं, कि एक भी शब्द ऐसा नहो जाए कि हम उसको आदेश दे रहे हूँ, हम सारी बात ऐसे लिखते हैं कि नम्रता से, पर जब प्रभू ही शुमसी से प्रात्ना करने की बात आती है, तो हम सोचते ही नहीं हैं, उसको आदेश दे देते हैं, प्रभू यह करना होगा तुझे, प्रभू हमारे गुलाम नहीं है, हमको सिर्फ उसने ये एक अधिकार दे रखा है, कि हम उससे विंती कर सकते हैं, विंती पूरा करना, ना करना उसकी मर्जी है, हम उससे सवाल भी नहीं कर सकते हैं, प्रभू तुम मैंने प्रात्ना करी थी, वो काम क्यों नहीं हुआ, कोई अधिकार नहीं रखते हैं हम इस चीज़ करें, तो ये चीज सीखना में जरूरी है क्योंकि प्रभू ईशु मसी ने अपने चेलों को सिखाई बारा के बारा चेले वो सीख रहे थे यानि कि जब वो सीखना उनके लिए जरूरी था तो हर एक कलिश्या में हर एक विश्वासी के लिए भी सीखना जरूरी कि प्रात्ना कैसे करी जाए हम अपने आपको कभी भी ऐसा ना समझें कि हमें सब कुछ आता है ऐसा कोई मनुश्य ने है जिसको सब कुछ आता है कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं, हर एक मनुश्य में कमी है, उस कमी को हम पहचाने और प्रभू से प्रात्ना करें, प्रभू इस कमी को भी दूर कर, तब हमारे जीवन में परिवर्तों नोना श्टार्ट होगा, इसलिए यहाँ पर बोलता है, कि तू कप्टियों के समान ना हो, क् की लोगों को दिखाने के लिए अराधनालों में और सडकों की मोड पर खड़े होकर प्रात्ना करना उनको अच्छा लगता है कारण क्या था? उद्देश ये बदल गया प्रात्ना हम क्यों करते हैं? ताकि हमारी जो विंती है वो प्रभु इशु मसी तक पहुँचे और प्रभु की दया हो गई तो हमारी विंती पूरी हो जाएगी पर इन लोगों ने प्रात्ना क्यों करी? इन लोगों को समाज को दिखाने के लिए प्रात्ना करी अराधनालों में और मोडों पर जोड-जोड से प्रात्ना करते हैं क्यों करते हैं? ताकि लोग देखें और इनको प्रशंसा दें इनकी प्रशंसा हो इसी लिए प्रात्ना करते हैं हमारे जीवन से सिर्फ और सिफ प्रभु इशु मसी के प्रशंसा होनी चाहिए अगर हमने उद्देश बदल दिया और हम खुद की प्रशंसा चाहने वाले बन गए तो हम कप्टी कहलाएंगे ऐसे नहीं कहलाते हैं हमारा उद्देश जब बदलता है तब हम कप्टी कहलाते हैं प्रभु इशु मसी क्या जानता नहीं था? अरे मनों को पढ़ने वाला था उस समय से और आस तक मनों को पढ़ता है मनों शिरूप में था तब भी मनों को पढ़ लेता था और अब तो आत्मा में हैं एक नए शरीर में आज हमारे अंदर रहता है वो इसके बाजूद भी हम उसको धोका देने की कोशिश करते हैं कर सकते हैं क्या पर उसके बाद भी प्रयास करते रहते हैं इसलिए बोलता है यह पर कि दूसरों को दिखाने के लिए जो प्रात्ना करते हैं वो अपना प्रतिफल पा चूके अब मेरे से कोई उम्मिद मत रखना क्योंकि तुमने मेरे लिए प्रात्ना नहीं करी मेरे पास नहीं आये तुमने दुनिया को दिखाने के लिए प्रात्ना करी क्यों वो लिखा है उसने याँ पर सड़कों की मोडों पर खड़े होकर और ये किन लोगों के लिए लिखा था ये इसके सामने फरीसी बैठा करते थे फरीसी लोग के विशे में यदि थोड़ा सा इतियास आप जाने तो ये यहूदी थे पर यहूदियों के अंदर से अपने आपको विशेश करके अलग कर रखा था जैसे की कोई सा भी धर्म ले लो उस धर्म के अंदर कुछ लोगों को अलग जाती बना देते ऐसे ही थे यहूदी ये अपने आपको सुपीरियर समझते थे अपने आपको बड़ा मानते थे अपने आपको धर्मी मानते थे और अपने अंदर किसी को जुड़ने नहीं देते थे और यहूदियों को जो अलग थे उनको तो ये पापी समझते थे सारा धर्म का जो ठेका इनोंने ले रखाता सब को बताते थे कि हमें नमस्कार करो हमारे सामने सर जुकाना आना चीए तुमें हमको इज़त दो डांट के डरा के इज़त लिया करते थे प्रभु इशु मसी ने करा ऐसा कभी प्रभु इशु के अंदर योग्यता थी आटोमेटिक लोग उसके पीछे आते थे हमारे अंदर योग्यता नहीं है तब हम लोगों को डरा के अपने पीछे करेंगे पर यदर योग्यता है तो आटोमेटिक लोग हमारे पीछे आएंगे पर मैं तो कहता हूँ ये तरीका ही गलत है मनिश्य के पीछे मनिश्य क्यों जाए हम तो सिर्फ एक मार्क दिखाने वाले है प्रभु ईश्यू मसी के पीछे चलने वाले बनना है हमे तब जाके सच्चाई में हम प्रभु ईश्यू मसी को समझेंगे और उससे विंति करना हमें आएगा हमारा उदेश सही होना चीए कि मेरा उदेश ये मेरा लक्ष यही है कि प्रभु ईश्यू मसी को कैसे प्रसन्न करूँ प्रभु ईश्यू मसी से प्रातना करूँ और सिर्फ उसको प्रसंद करने के लिए सारे काम करूँ यदि दुनिया को दिखाने के लिए काम करते हैं तो प्रभू ईशुमसी कह चुगा कि तू कप्टी है कितना सोच समझ के हमें चलना है सोचिए यदि प्रभू ने हमें कप्टी कह दिया तो वो कप्टी को सुर्ग राजी में लेके नहीं जाएगा हम क्यों आते हैं कलेशिया के अंदर हम इसी लिए आते हैं ताकि हम हमारे जीवन को बदल सकें और सुर्ग राजी में जा सकें और कोई उद्देश है क्या आने का यदि हम चाहते वो हैं हमारा गोल यह है कि सुर्गराज यह हमें मिले तो फिर हमें उसके अनुसार काम भी करने पड़ेंगे यह हमारा कर्तब यह बन जाता है आगे लिखता है वो कि वो तो अपना प्रतिफल पाच चुके क्यों? क्योंकि उन्हों ने क्या करा उन्होंने दुनिया को दिखाने के लिए काम करें और दुनिया ने उनकी प्रतिफल मिल गया दुनिया को दिखाने के लिए जब काम करते हैं हम दुनिया की प्रतिफल लेते हैं और खुश हो जाते हैं प्रभू हमको आदर सम्मान नहीं देगा फिर क्योंकि दुनिया से हमने ले लिया हमें ये मालूम होना चीए कि हमें किस से आधर सम्मान प्राप्त करना ए प्रभू ईश्यूसे या दुनिया से और आगे बोलता है वो पर अब करनी कैसी चीए कप्टी के समाननी अब धर्मी जिसने अपने पाप का अंगीकार कर लिया वो कैसे प्रात्ना करता है परंतु जब तो प्रात्ना करे तो अपनी कोठरी में जा अकेले में कोई नहीं हो तेरे पास ऐसे प्रात्ना करे जब तू और तेरा पिता दोनों साथ होंगे ऐसे व्यक्तिकत रूप से रिष्टा बना सांसारी की रूप से नहीं बला कोठरी में जा और क्या कर दुआर बंद कर ये भी लिखा है दुआर खोल भी मत कि दुनिया देखे अरे तू जो प्रात्ना कर रहा है वो तेरा और तेरा पिता बस ये जानना है तेरा पिता खुश होना चीए तेर से दुनिया खुश हो ना हो उससे कोई फरक ने पड़ता क्योंकि एक समय बाद दुनिया भी हाथ छोड़ ले देती है कोई साथ दे सकता है कि जीमन बर हमारे खून के रिष्टे साथ नहीं देते हम दूसर रुपे बरुसा क्या करें पर यहां पर बोलता है जब तू दू द्वार बंद कर और अपने पिता से जो गुप्त में है प्रात्ना कर तब तेरा पिता जो गुप्त में देखता है तुझे प्रतिफल देगा यहां पर हमें प्रतिफल मिलेगा वहाँ पर प्रतिफल नहीं मिला वहाँ पर हमने जो भी माँगा वो तो गया हवा में क्योंकि मनुष्य नहीं दे रहा और ये चलन भी कई जगे चल चुका है क्या किसी तक अपनी बात पहुचानी है तो हम बोलते हैं प्रात्ना करना साब या फिर प्रात्ना के समय अपनी कमजोरियां बता देते हैं कि मुझे ये भी जरुवत प्रभु तो जानता है ताकि शाय सामने वाला दया करके उसको कुछ दे दे पर जब तक हमारा एक विश्वास बोलो विश्वास नहीं जब तक हमारा इच्छा किसी एक मनिश्य के पीछे लगी वी है जब तक हमारे आशा किसी एक मनिश्य के उपर है हमका हमारा उपर जो परभु की आशिशन है वो कभी नहीं आएगी क्योंकि हमेरे आशा का है एक मनिश्य के उपर मेरे को याद है जब मेरा एक दोस्ट था, आज नहीं है, इस दुनिया में खतम होगया विचारा, पर वो मेरे से बोलता था, अरे हमेशा दोस्ती करो ने, तो अपने से, अमीर से करो, कभी काम आएगा, मेरे को, मेरे दोस्त हैं भी बहुत अमीर अमीर हैं, मैं उनके कहीं भी नहीं अड़ता और करोड़ पती हैं, पर आज तक मेरे काम नहीं है, और ना मैंने उनसे काम निकाला, मिलते हैं, जुलते हैं, कभी साथ में लंच कर लिया, डिनर कर लिया, पुराने स्कूल की बाते याद आ गई, बस, कभी उस आशा से देखा ही नहीं, कि ये मेरे काम आ जाए, हाँ, किसी जरूत मंद को जौब लगवानी हो, कुछ करवाना हो, तो जरूर उन्होंने साहिता कर दिया, पर मेरे लिए तो कभी, नहीं मागा, प्रभू यही चाहता है, कि हम एक मनुश्य के उपर आशा ना लगाएं, उसके उपर आशा लगाया रखें, क्योंकि वो हमारा पिता जो गुप्त में है, हमसे भी चाहता है, कि हम उससे गुप्त में बात करें, आप अपनी प्रात्ना को किसी को मत बताओ, आपको समझ मा जाएगा प्रभू आपकी सुनता या ने सुनता, किसी को मत बताओ, मन में प्रात्ना करो, और प्रभू ईश्य उसे प्रात्ना कर है वो आपकी बात सुनता है पर हम जब संसारिक रूप से सबको बताते हैं तब हमारा प्रतिफल हमने पा लिया वचन कह रहा है मैं नहीं कह रहा है इसलिए बोलता है यदि तुम्हे परमीश्वर से प्रतिफल चाहिए तो तुम्हें अपनी कोठरी में ऐसे ही प्रात्ना करनी पड़ेगी और आगे बोलता है वो प्रात्ना करते समय अन्य जातियों के समान बक बक ना करो ये चीज भी प्रभू कह रहा है आज नहीं है 2022 साल पहले से बात ये चल रही है प्रात्ना करते समय कुछ न कुछ बोलते हैं दोजार बाइस साल निकल गए पर लोगों की आदत नहीं सुद रही है कितने प्यार से प्रभू समझाता है प्रभू ये कहता था कि मेरे जो चेले हैने वो दूसरों से अलग है रीजन क्या था प्रभू उनके साथ था बोलते भी थे कि प्रभू तेरे चेले तो पास नहीं करते वोला जब तक बराती पास नहीं करेगा जब तक दूला उनके साथ है पर समय आयेगा जब वो करेंगे प्रभू ईश्यु मसीख के संगतियद ही हम महसूस करते हैं तो हमें वो आनंद और वो खुशी रहेगी कि हम कभी किसी भी प्रकार से दुख महसूस नहीं कर सकेंगे इसलिए बोलता है वो कि अन्य जातियों के समान बकपक ना करना कितना घ्रणा करता है प्रभू अन्य जातिय से इस वचन से आप सोचिये जो उसको सर्वशक्ति मान नहीं मानते उसके अलावा सब जगे सर ढोकते हैं उन लोगों से प्रभू चिड़ता है कारण क्या है? इसको उधारण से आप समझें कि आपका पिता आप उसको पिता ना कहके पडोसी को पिता बोल दो गुस्से माजाएगा पिता कि तुने मुझे पिता नहीं कहा बोलेगा पिता? ऐसे हमारा स्वर्गे पिता प्रभू इश्यू मसी है पर मेश्यर और उसका पुत्र और पवित्रात्मा त्रियक प्रभू है उसको छोड़कर हम जब कहां जाते हैं? इदर उदर जगे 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 माथा टेकते हैं तब प्रभू इश्यू को भी चिड़ मस्ती है उसको भी क्रोध आता है कि सब कुछ मैंने बनाया सब कुछ मैंने तुम्हारे लिए बनाया आज स्रिष्टी को तुम पूझ रहे हो स्रिष्टी करता को पूझ न भूल गए ये हो गई सच्चाई जो स्रिष्टी है जो नेचर है जो प्रकरती है उस प्रकरती को तो हम पूझ रहे हैं पर उसको बनाया जिसने परमेश्वर उसको हम मानना उसके हम अराद न करना भूल गए इसलिए उसको चिड़ मस्ती है और मचना भी वाजिब है क्योंकि पिता चाहता है कि पुत्र सिर्फ और सिर्फ उसके सामने आए उससे मागे और उसके लवा कहीं न आ जाए पर यदि पुत्र करता है ऐसा तो पिता को चिड़ मस्ती है गुस्सा आएगा इसलिए आगे बोलता है वो आठवियाद इसलिए तुम उनके समान न बनो क्योंकि तुम्हारा पिता तुम्हारे मांगने से पहले जानता है कि तुम्हारी क्या ओशकता है कितना अच्छा पिता है सोचिए मांगने से पहले जानता है और ये सच्चाई भी है हमारा बच्चा कुछ बोले ना बोले हमें सारी आवशकता हैं मालूम है उसकी और कई समझदार माबाप उनके बविश्चे के प्लानिंग भी कर लेते हैं कि मेरा बच्चा 25 साल का होगा तब इतना पैसा में जोड डूँगा कि मेरे बच्चे के लिए मैं कुछ कर पाऊ वो बेवकुफ नहीं है वो समझदार है पर जो जोड नहीं पारे वो अपने आपको बेवकुफ ना समझे परमेश्व पर विश्वास रखे परमेश्व सारे उपाय करेगा क्योंकि उसने हमें एक एक दिन गिनके दिये हैं उससे पहले कोई हमें अटा नहीं सकता हरे एक स्वास जो हम लेते हैं प्रभु की दीवे एक दान है और जो उसने दिय दिया उसको कोई ले नहीं सकता इसलिए आगे बोलता है वो कि उनके समान ना बनो क्योंकि तुम्हारा पिता मांगने से पहले तुम्हारे जानता है अरे उनको तो पताना पड़ता है उनके समान बनना ही नहीं है तुम्हारी क्या क्या आवशक्ता है सारी आवशक्ता है प्रभु जानता है और उस आवशक्ताओं को पूरा करने की वो इच्छा भी रखता है क्योंकि लिखा है वचन के अंदर कि जो कोई मेरा नाम को ये वाचा मांदी गई थी मुसा के समय में, इस्राइलियों के साथ बोलत्यर को एक मैं शारिरिक चिन देता हूँ, तू उस जाती का कहलाएगा जिसके पास वो चिन है ठीक है, यहुदी जाती बनगी पूरी और जो कोई मेर को अपना परमेश्व करके मानेगा, उसकी सारी आवशक्ताओं के मैं पूरा करूँगा, एग्रिमेंट था ये, दोनों तरफ से मनिश्य और परमेश्व की पीच में पहला एग्रिमेंट और ये वाचा बांदी गई परमेश्व ने, कि यदि तू मेरे को मानता है, मेरे पीछे चलता है और मेरे इलावा किसी और परमेश्व की यदि तू नहीं मानेगा, तब मैं तेरी सारी आवशक्ताओं को पूरा करूँगा, ये टर्मस इन कंडिशन के साथ है हम ऐसा ना सोचे कि प्रभू ने वाचा बांदी प्रभू ने बोल दिया, तो फिर सब कुछ करेगा वो, भले हम कुछ भी करें, ऐसा नहीं है हमें करना पड़ेगा तब जाके वो हमारे लिए करेगा हम जब तक उसको प्रात्मिक्ता नहीं देंगे, जब तक उसको हम प्रभू करके ग्रहन नहीं करेंगे और उसके लावा कहीं हमारा ध्यान नहीं होगा, तब तक वो हमारी आवशक्ताओं को पूरी नहीं करेगा उसने कहा है कि मैं तुम्हारी आउशक्ताओं को पूरी मैं जानता हूँ और पूरी भी करूँ और क्यों कि तुम मेरे जन हो और वो अपने जन से अपने लोगों से इतना प्यार करता है जतना हम शब्दों में बयान नहीं कर सकते हैं इतना ज़्यादा प्यार तो वो क्या हमें हमारी आउशक्ताओं को देख के मुझ फेरेगा क्या नहीं फेरेगी पर हमारा तरीका वो सही होना चाहिए हम दुनिया को दिखाने केलिए नहीं प्रभू ईश्यु मसी को खुश करने केलिए प्रातना करें यदि ऐसा करते हैं तो हमारी प्रात्ना कभी भी खाली नहीं जाएगी पर यदि हम सिर्फ और सिर्फ लोगों को प्रसंद करने के लिए कर रहे हैं तो हम उससे प्रतिफल के आशा ना रखें अब यहाँ पर बोलता है वो नवी आयत में अता तुम इस रिती से प्रात्ना करो यह तुम यह सिखाया गया यह पढ़ना बहुत ज़रूरी है कोई भी पूरी प्रात्ना पढ़े फटापट अता तुम इस रिती से प्रात्ना करो है हमारे पिता तू जो स्वर्ग में है तेरा नाम पवित्र मना जाए तेरा राज जी आए, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है, वैसे प्रति पर भी हो, हमारे दिन बर की रोटी आज हमें दे, और जिस प्रकार हमने अपने अपरादियों को शमा किया है, वैसे ही तू भी हमारे अपरादों को शमा कर, और हमें परेक्षा में नाला परंटो बुराई से बच्चा क्योंकि राजी और प्राक्राम और मह्मा सदा तेरे ही है आमेन एक मिनिट भी पूरा निवा मैंने गड़ी देखी है प्रभु इश्यमसियны प्रात्ना कर ए एक मिनिट भी पूरा निवा और प्रात्ना कतम हो गए इतना मान धर्मी सरवोच प्रभू क्या उसको ज्यादा बोलना निया था या उसके पास शब्द नहीं थे या वो कम ग्यान रखता था फिर क्यों इतना कम उसने बोला इसको ध्यान से जब हम समझेंगे ने तो ये एक मिलिट से जो कम की प्रात्ना है ने ये बहुत लंबी है इसको समझना ज़रूरी है क्या बोलता है वो हे हमारे परमेश पिता तू जो स्वर्ग में है तेरा नाम पवित्र माना जाए जब मैं बोल रहा हूँ किसी का नाम पवित्र माना जाए तो मेरे लिए भी ये करतव ये बन जाता है कि मैं भी उसके नाम को पवित्र मानूँ ना केबल मानूँ बलकि प्रयास करूँ कि मेरे जितने भी जानने वाले वो भी पवित्र मानें क्योंकि उसके नाम में सब कुछ है जब हम उसका नाम पवित्र मानते हैं तब हम आटोमेटिक अपने सारी बुराईयों से बचेंगे क्योंकि हमने उसका नाम पवित्र माना है और उसके पवित्र नाम को हम अब पवित्र नहीं करें जब हम उसकी प्रजा कह बन गए हम उसके दाज बन गए तो हमारे साथ उसका नाम जुड़ गया जैसे एक बच्चा गलती करता है तो तुरंद उसके पिता को क्या बोलते है अरे अच्छी शिक्षा नहीं दी इनके घर में इसका बाप भी ऐसा ही था इसलिए बच्चा भी ऐसा ही निकला किसकी बेज़िती होती है पिता की इसलिए बोलता है तेरा नाम पवित्र माना जाए यानि कि मैं मेरे जीवन को इतना पवित्र कर लूँ कि लोग बाग मेरे को देखके बोलें कि हाँ इसका पिता है तो स्वर्गे वो इशू मसी वो परमेश्वर वो पवित्र है, इसी लिए ये भी पवित्र है एक छोटे से नाम में पवित्र माना जाए हमको खुद को पवित्र बनना पड़ गया सिब बूल देने से बात खतम नहीं होई उसको निभाना भी जरूरी है इसलिए बोलता है वो कि तेरा नाम पवित्र माना जाए तेरा राज आए, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है वैसे ही प्रत्वी पर भी हो प्रत्वी पर उसकी इच्छा पूरी नहीं होती गया सुनामी उसकी बिना इच्छा क्याती है अर्थक्विक फिर क्यों बोला अरे अभी भी इतना काम करना बाकी है प्रभू वचन कहता है खेद खड़े हुए है मजदूरों की कमी है हमारे मनों के अंदर ये बोज आना चीए कि प्रभू तेरा वचन में संसार में बाट दू और फिर क्या होगा वचन कहता है जब तक हर एक जीब अंगिकार न कर ले हर एक घुटना ना टिक जाए तब तक प्रभू दुबारा नहीं आएगा कितना काम बाकी है सूचिए आज हम संसार में देखते हैं सबसे ज़्यादा क्रिश्चन है संसार में ये तो है सबसे ज़्यादा क्रिश्चन है पर उसके बावजूद भी आदे से ज़्यादा नौन क्रिश्चन लोग है अन्य जाती लोग है उन तक भी सूचमाचार पहुचाना आभिशक है वो भी जाने कि सच में जीवता परमेश्य कौन है तब जाके उसका राज्य आएगा इस प्रत्वी पर तब जाके उसकी इच्छा के अनुसार सब करने लगेंगे तब उसकी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है वैसे ही प्रत्वी पर तब पूरी होगी जब हर एक उसकी इच्छा के अनुसार काम करेगा ऐसे ही नहीं लिखाईए क्योंकि स्वर्ग राज्य में हर एक स्वर्ग दूद हर एक उसकी इच्छा से ही जाता है उसकी इच्छा से ही आता है उसकी इच्छा से ही काम करता है पर प्रत्वी पे हर एक मनिश्य करता है उसकी इच्छा से काम जो उसके विश्वासी दास हैं वो उसकी इच्छा के अनुसार अपने जीवन को चलाते हैं पर हर एक उसकी इच्छा के अनुसार काम नहीं करता तो प्रभू इशु मसी ने ये जिखाया हमें कि हरे एक मनिश्य जब तक उसकी इच्छा के अनुसार परमीश्वर के अनुसार काम ने करता हमें उसको प्रेरित करना है और वो प्रेरित कब होगा? हम को देखकर होगा हमारे जीवन में जब बदलाओ देखेगा तो आटोमेटिक हो बदलेगा और हमारे जीवन में बदलाओ कब होगा जब हम अपने आपको पवित्र करेंगे जब हमारे अंदर से अशुद्यों को हम दूर करेंगे तब जाके वो प्रभावित होगा आगे पढ़ते हैं, हमारे दिन बर की रोटी हमें आज दे, दिन बर की रोटी, ये सिर्फ और सिर्फ आप शक्ता मांगिए, इससे ज़्यादा हमारी इच्छा नहीं होनी चाहिए, इसका मतलब ये नहीं है कि हम अमीर बनने की चाहाई छोड़ दें, नहीं, प्रभू आशिश देता है, कब देता है, जब हम उसके अनुसार अपने जीवन को चलाते हैं, जब तक हम हमारी जिन्दिगी को अपने अनुसार चलाएंगे, हम मांगते रहेंगे, मांगते रहेंगे, वो नहीं देगा, क्योंकि वो हमसे प्यार करता है, इसलिए नहीं देगा, अब आप सोच कि छोटा बच्चा क्या हम उसको चाकू देते हैं नहीं देते हैं क्योंकि हमें मालूम है उस चाकू से उसको खुद को नुकसान होगा चोटे बच्चों से कैंची छुपा लेते हैं कोई भी धारदार बस तो उससे चुपा लेते हैं क्यों क्योंकि उससे वो खुद को नुकस पहुंचाएगा, पर एक समय आएगा जब उसको इस्तमाल करना सीख जाएगा तब उसको दे देंगे, ऐसे ही जब पैसा हमारी लालच की अवस्ता है शरीर में, हम हरी एक चीज को पाना इसलिए चाहते हैं क्या कि दुनिया को दिखाएं, तब तक हमें पैसा नहीं देगा, क्योंकि हमारी इच्छा क्या है, हम उस पैसे का सही उप्योग नहीं कर रहें, हम उस पैसे से दुनिया को दिखाएं, और अपने आपको अभीमान बढ़ा रहें और पैसा ही होता है जो जीवन में अभीमान लाता है, और बजन सहीता में साफ कहता है, गमन से बड़ी चड़ यह पैसे का निचर है इसलिए बोलता है यहां पर कि दिन भर की आज की रोटी हमें आज दे बस जो हमारी जरुवत है उसको पूरी कर दे और तेर से ज़्यादा मैं नहीं चाहता क्यों? क्योंकि यह दिमेर को मिलेगा तो मैं बिगडूंगा मैं तेर से दूर हो जाओंगा और जब मैं दूर हो जाओंगा तो फिर प्राथना करने का क्या उद्देश रहा आज हमारे को पैसा मिल जाए आशीश मिल जाए आशीश नहीं बोलूँगा सिर्व धन संब्रद्धी मिल जाए हमको और हम यदि स्वर्ग राज्जी में जाने योगिन नहीं रहे तो ऐसे धन की क्या हो शकता ऐसे धन से तो निर्धन रहना सही है इस दुनिया के अंदर यदि हमारा जीवन देखे हैं तो पहले नोड़ बुक में लिखा वाता था क्योंकि मैं तो पढ़ाता हूँ मनुष्य के आयू 100 साल अभी जब नई किताबे चपके आये ने तो मनुष्य के आयू 70-80 साल आ गई अपने आप इससे उपड़नी जारा मनुष्य है और मैं समझता हूँ आने वाले 50 साल बाद या फिर 100 साल बाद मनुष्य के आयू 50 साल लिख देंगे दिन बादिन मनुष्य का आयू कम होती जारी है आप अनुभाव कर सकते है आदम के समय में मनुष्य जीता था 900 साल पाप था ही नहीं बस वो पाप से जन्म हुआता था उसका वही पाप था 900 साल तक जी रहा है नुग के टाइम पे कम हो गया 600 पे आ गए उसके बाद प्रभु ने तै कर दी कि 120 से उपड़ नहीं जाएगा उसके बाद और पाप बढ़ता गया कम होते गए कम होते गए आज कितनी जल्दी एक बच्चा गलत काम के पिछे दोड़ता है आप सोचे कभी आप खुद के जीवन को देखो हम जिस एज में हमारे दिमाग में बिल्कुल भी गलत भावणा नहीं आती थी आज छुटी चुटी एज के बच्चों के दिमाग में आ गई है मेरे स्कूल में रोज केस आते है फर्स्ट क्लास का बच्चा सर मेरे को गलत तर YOURIS किसे बूल रहा है second class का बच्चा क्या एजी उसकी 5 साल, 6 साल मन की विचार बदल गए 7-8 साल का बच्चा गलत काम कर रहा है क्यों हो रहा है? क्योंकि हमारे जीवन में पाप बढ़ता जा रहा है हम अमारी आवशक्ताओं से ज़्यादा हमारे पास है और उन कारणों से हम क्या कर रहे है अपने आपको ही दूशित करे जा रहे है जब ज़्यादा होता है तब ही वेस्ट होता है प्लेट में सीमित खाना है, पूरा खाओगे रख दोगे, पर ज़्यादा लेलिया तो वेस्ट करोगे नै ऐसे ही ज़्यादा इंकम आएगी तो वेस्ट होएगी और जब वेस्ट होएगी तो आड़े तेड़े काम में होगी जब खाना ही लिमिटेड मिलेगा तब इंसान कुछ सोचता है क्या अधर काम करने के लिए नहीं सोचेगा प्रभु ईशु मसी का उदेश यही था कि सिर्फ और सिर्फ मनुश्य अपने जीवन को कैसे बचा सके वो बचा, वो करें कम रहेगा, सीमित रहेगा तो उसकी हमेशा प्रात्ना में लगा रहेगा प्रभु मेरी यह आउशकता है आज आपको लगता है क्या जो दुनिया के सेकंड नंबर है अडानी जी वो प्रात्ना करते होंगे कि मुझे यह दे दे दुनिया का सेकंड नंबर का मीर है 27,000 करोड का तो कर जाया है अडानी जी के उपर 14,000 करोड है SBI से अभी लोन लिया था ऐसे ही अमीर नहीं बना पर इतनी अमीरी उसको गुटने टेकने पर मतलब इतना एहम आजाता है इंसान के अंदर वो हो या कोई भी हो इंसान के अंदर इतना एहम आजाता है ऐसी अवस्था में यह गुटने नहीं टेकता फिर किसी के सामने ने टेकेगा क्यों टेकेगा जो चाहिए वो खरिश सकता है जो मर्जी पड़े कर सकता है फिर हम क्यों किसी के सामने जाएं आज हमारे जीवन में अभाव है इसलिए हम क्या करते हैं अपने जीवन को परमेश्र के नजदीकी में रखते हैं जदी अबाव नहीं होगा ने तो रखना भी भूल जाएंगे इसलिए बोलता है वो दिन भर की रूटी मुझे आज दे और जिस प्रकार हमने अपने अपराधियों को शमा किया वैसे ही तू भी हमारे अपराध को शमा कर ये प्राथना जब हम बोलते हैं तो सोस समझ के बोलें जैसे हमने अपने अपराधियों को शमा किया हमने यदि पून रूप से शमा कर दिया है तब ही वो हमें पून रूप से शमा करेगा यदि आज भी हमारे जीवन में कहीं न कहीं उस अपराधी के खिलाफ एक हल्किसी भी ग्रज है ने कि आर बेकार आदमी बात निकरूं मैं इससे तो प्रभू ने भी वैसे ही शमा किया है इन प्रात्ना के शब्दों को जब हम गंभीरता से लेंगे ने आप सोचना कि प्रभू ईशु मसी कितना बुद्दिमान है कि हमारी बातों में हम उलचके रह गए अब हमसे बोल रहे हैं प्रभू नुम Hmm अपराध्यों को शमा किया हम यहां पर हमें सीखने को भी मिलता है कि हमें सो प्रतिष्ट शमा करना है किसी ने कितना भी गलत क्यों ना किया हमारे साथ हमें उसको शमा करना है जब हम सो प्रतिशे शमा करेंगे तब ही वो हमें सो प्रतिशे शमा करेगा सिर्फ हमने दिखाने के लिए दुनिया को बताने के लिए हाँ माफ कर दिया पर आज से आना मत तुमारे गर में तो प्रभु भी भी बोलेगा माफ तो कर दिया सुर्ग राजय मत आना बहुत अंतर है एक एक चीज हम जब समझेंगे तो हमें समझ में आएगा कि हमारे शब्द कितने थोड़े होने चीएं क्योंकि वचन कहता है क्या कहता है ये ध्यान रख प्रात्ना करते समय कि वो स्वर्ग राजय में और तू प्रत्वी पर है तेरे वचन थोड़े हो जब थोड़े वचन बोलेंगे ने तब हम हमारे मूँ से गलत नहीं बोलेंगे पर कई बार ज़ादा बोलने के कारण हमारे मूँ से कुछ गलत ना निकल जाए इसलिए प्रभू समझाता है हमें वचन के द्वारा तेरे वचन थोड़े हो तब तू सीखेगा सही माईनों में प्रात्ना क्या होती है ज़ादा बोलने में हो जाती है गलती मनिश्य का नेचे रहे है हम मनिश्य ही हैं हम गल्ती करने के लिए ही पैदा हुए हैं पर उसकी दया से हम सिरफ और सिरफ जीवित चल रहे हैं और उसका अनुगरे से और आगे बोलता है वो आखरी आयत तेरवी हमें परिक्षा में नाला परंतु बुराई से बचा ये चीज हमारे जीवन में होनावनिवारी है हमें परिक्षा में नाला परिक्षा ही है जो हमारे विश्वास को तोड़ देती है हमें खतम कर देती है हमारा सारा विश्वास एक बार में खतम हो जाता है और जीवन में निराशा आजेती है परिक्षा ऐसी होती है और कितना भी बड़ा विश्वासी क्यों नो चालिस साल पुराना विश्वासी हो पचास साल पुराना विश्वासी हो परमेशो का दास क्यों नो हो निराशा हर एक के जीवन में आती है, शैतान कमजोर नहीं है, ये धियान रखें एक मिनिट में आपके विश्वास को खतम कर सकता है शैतान, इसलिए हमारी प्रात्न ये होनी चीए, प्रभू हमारी परिक्षा में ना डाल, हमें बचा ले, क्योंकि हो सकता है, जो हमारा विश्वास रूपी जहाज है, वो परिक्षा में डूप जाए और आगे क्या बोलता है वो? बुराई से बचा ये जीवन में होना निवारी है जब तक हमारे जीवन में बुराई बनी रही कि तब तक हम उसका नाम पवित्र नहीं कह सकते उसका नाम पवित्र कहना है तो हमें पवित्र बनना पड़ेगा और बुराई रहेगी तो हम पवित्र बन सकते हैं क्या? नहीं बन सकते बोलता हमें बुराई से बचा क्योंकि तेरा राज्य और पराक्रम महिमा सदा तेरी ही है और उसके बाद बोलता है वो आमीन कि जो कुछ मैंने मागा प्रभू तो उसको पूरा कर आमीन का मतलब यही होता है कि जो कुछ मैंने मागा उसको तो पूरा कर राज ये प्राक्रम और महीमा तेरी ही है प्रभू मैं अच्छा हूँ बुरा हूँ, मैं धर्मी हूँ अधर्मी हूँ, मैं पापी हूँ कैसा भी हूँ मेरे अच्छे बुरे होने से तेरी महिमा कम नहीं होती तेरा राज्य, तेरा पराक्रम सदा वैसा ही रहेगा पर ये जो तुने आवदिकार दिया है हमें, ये जो तुने एक सौभाग ये दिया है हमें कि हम विंती कर सकें तेरे सामने इसलिए मैं तेरा धन्यवादी हूँ अब जब विंती का आउसर मिल गया तो विंती करना भी हमें आना चाहिए सही माइनों में यदि हम विंती करते हैं जो भी बोलते हैं उसको समझ के बोलते हैं, तब प्रभू हमारी आवशक्ताओं को और हमारे को प्रतिफल देगा, ये तैह है, अब आप बोलें कि, ज्यादा लंबी प्रात्ना ना करें क्या, कर सकते हैं, पर अपनी कोटरी में, एकांत में, दो-दो गंटे बिताओ, पूरी रात प्रात्ना करो, क्या प्रभू इशुमसी ने नहीं करी पूरी रात प्रात्ना, करी ना, और उससे बोला, उनके चेलों से, क्या तुम दो पहर नहीं जाक सकते थे गया, उनको नीद आई, वो सो गया, पर एकांत में, व्यक्तिकत रूप से, आप समय बिताओं नहीं, पूरी रात बिताओं, पर व्यक्तिकत रूप से, पर सारवजनिक जब हैं, तब हमारे शब्द, वो से होने चीए, जिसमें सिर्फ और सिर्फ उसको महिमा मिले, परमेश्व इन वचन से हम सब को आशिशित करें, आई एक छोटी सी प्रात्ना करें, हे मारे प्रभू, हम सब को समाल करकते हैं, इसलिए आपका धन्यवाद इश्वर, मिर प्रभू, आज के वचन को मिर प्रभू, हर एक विश्वासी के जीवन में उतारना इश्वर, सच माइनों में मिर प्रभू, आपके प्रात्ना करना भी एक सीखने की चीज़ है इश्वर, मिर प्रभू, बारा के बारा चिले, आपके चुने वे थे, और हमारे से बहुती अधिक धर्मी और बहुती अधिक विश्वास योग्य थे इश्वर, उसके बावजूद भी आपने उनको सिखाया इश्वर, मिर प्रभू हमें सीखने की बहुत आउश्वता है, हमारे जीवन में बहुत सी अभी भी ऐसी बाधाएं हैं, जो हमें प्रात्ना से दूर लेके जाती है इश्वर, उन बाधाओं को दूर करना, हमारे जीवन से एहम को हटाना इश्वर, हमें अधिन्ता में रहना सिखाना इश्वर, सब कुछ आपके हाथों में सौंपते हैं इश्वर, हर एक विश्वासी के लिए प्रात्ना करते हैं इश्वर, ये वचन उनके जीवन में कारी करें, उनके जीवन को अमिर प्रभु आप बचाना एश्वर और उनके जीवन में प्रात्नाओं का प्रतिफल देना एश्वर सब कुछ आपके हाथों में सौंपने एक और बार प्रभु ईश्यमसी के नाम से मागते हैं आमेन और अब हमारे परमीश और पिता का प्रेम प्रभु ईश्यमसी का अनुख्र, पवितरात्मा के सहबाकिता हम में से हर एक विश्वासी के जीवन के अन तक बनी रहे आमेन